हालो दोस्तों चलो आज कुछ नाया करते हैं स्वागत है आपका आर एलेक्ट्रिकल सॉलुशन इस चानल में यह वन फ़प्टी वाट बजज का मेटल है लाइट लाम्प है लाइट सेट है तो इसे कैसे रिपेर किया जाता है यह आज सिखेंगे हम काश को यह चले खूलना शुरू कर देते यहां से दोस्तों यह स्प्रिण टेंशन रहता है इसको मापे इस्प्रिंग को नीच्छे होल रहता है उसको खाल टेस्टर से उठाना है चारो तरब चार कोनों में चार स्प्रिंग टेंशन रहते हैं उसके कांच को उठाके दोस्तों साइड में रख देते हैं संबल के रखना है कई कांच तूटना जाए दोस्तों सेप्टी के साथ और सुरक्षितता के साथ यह दोस्तों इगनेटर है 70 वाट टू 400 वाट किसी को भी चल सकता है किसी भी लाइट को 70 वाट टू 400 वाट का और यह दोस्तों यह कापिसिटर है इसका दोस्तों बालास्त है 158 बालास्त यह बालास्त वीक पर चुगा है तो इसे दोस्तों चेंज कर लेते हैं यह आप देख रहे हैं दोस्तों यह 240 वोल्ट है यह 220 वोल्ट और एक कमन रहता है उसमें यह मेटल हैलाइड लाम्प है दोस्तों डबल एंडेड मेटल हैलाइड लाम्प 150 वैट यह इसके वायर से शिंगल फेज का यह लाइट सेट है दोस्तों 220 वोल्ट यह 230 वोल्ट इसे जलता है दोस्तों कि शलो दोस्तों 220 की स्क्रूइख यहिल रहा है दोस्तों एक हाथ से मैंने कैमेरा पकड़ाया वह मैं काम कर रहा हैं आपको भीड्यो बना के दिखा रहा हूं यह connector के screw खोल लेते हैं और दोस्तों आपका कुछ questions होगे mind में तो आप जरू comment करके बताइए इसके बार में और कुछ जानना चाहते हैं तो comment कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए यह बालास्त निकाल दिया दोस्तों हमने यह नया बालास्त लगा देते हैं दोस्तों देखते हैं इस सेम 158 बालस्त है कामेरा ठीक नहीं हो जी हो नहीं कि वह जिसे दोस्तों मॉबाइल का ठीक से दीख नहीं रहा है लेकिन फिर मैं आपको बता देता हूं कि इसका connection कैसे होता है यह इसकी drawing है हर बलस्त के उपर दोस्तों एक drawing आती है उसको कैसे connect करना है कापिसेटर कैसे लगाना है इगनेटर कैसे लगाना है यह हमने पावर की वायर लगा दी दोस्तों तू थर्टी है उसके साथ में इगनेटर की एक red wire common है जहां पे हम power देते टूफोक्त होल्ट जहां पे सिंबॉल रहता है wanna पे हम एक इगनेटर की red wire और जो power की वायर उससे connect कर देते हैं और ये yellow wire है उससे 220 पे लगाना है 220 फोल्ड पे 220 का सिम्बॉल रहता है दोस्तों वहाँ पे तो 220 के कनेक्टर में उसको लगा देना है और जो बचा है वायर वह कॉमन को जाता है दोस्तों और कॉमन से निकल के वह लैंब के लिए जाता है एक तरफ और दूसरी तरफ से न्यूट्राल जाता है दोस्तों यह देखे चेक कर रहे है ठीक चल रहा है हमने बलस्ता चेंज करने के बाद लैंब ठीक से चल रहा था दोस दोस्तों लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए